Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। पेंशन धारकों के लिए फिर से ताज़ा खबर लेकर आ चुके हैं। पेंशन भोगियों की रुकी हुई पेंशन जनवरी में इस तारीख से ट्रांसफ़र की जाएगी, लेकिन उससे पहले नियमों के मुताबिक आपको कुछ कार्य करने होंगे और यह किस तारीख से आपको पेंशन ट्रांसफ़र होगी और पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ आपको ट्रांसफ़र होगी। तो चलिए बताते हैं वीडियो में। पेंशन भोगियों के लिए सरकार की तरफ से फिर से ताज़ा खबर निकलकर सामने आ रही है। पिछले कई महीनों से पेंशन भोगी अपनी पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं कि सरकार आज उनके खाते में पेंशन ट्रांसफ़र करेगी या कल करेगी, लेकिन अब उनका इंतज़ार समाप्त होने वाला है। किस तारीख से पेंशन आने वाली है उसका भी ऐलान किया जा चुका है। अब की बार जो पेंशन आपको मिलेगी वह पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ मिल सकती है, जैसा कि 2022 में जनवरी में पेंशन बढ़ाई गई थी। तो इस बार भी उम्मीद लगाई जा रही है कि पेंशन बढ़ाई जा सकती है। पिछली बार पेंशन पाँच सौ रुपये बढ़ाई गई थी, इस बार भी उम्मीद है कि पाँच सौ रुपये बढ़ाए जाएंगे और इस बढ़ोतरी से दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था पेंशन लाभार्थियों को लाभ होगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि 2022 में जनवरी में पेंशन को पाँच सौ रुपये बढ़ाया गया था और इस बार भी उम्मीद है कि पाँच सौ रुपये सरकार बढ़ा सकती है, उत्तर प्रदेश सरकार, और इसका लाभ दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था पेंशन लाभार्थियों को मिलने जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई ऐसे बड़े राज्य हैं जिसने अभी तक पेंशन को ट्रांसफ़र नहीं किया है, जबकि कुछ राज्य ऐसे हैं जिन्होंने पेंशन को ट्रांसफ़र कर दिया है और उनतीस दिसंबर तक का पेंशन कुछ राज्यों में ट्रांसफ़र हो चुका है। लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जो तिमाही में पेंशन ट्रांसफ़र करते हैं और पिछली ट्रांसफ़र हुई पेंशन को काफ़ी समय बीत चुका है। लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर 10 जनवरी 2023 को पेंशन ट्रांसफ़र की जा सकती है। देखिए, कितने ही बड़े राज्य ऐसे हैं जिन्होंने अभी पेंशन को ट्रांसफ़र नहीं किया है और कुछ राज्य ऐसे हैं जिन्होंने पेंशन को ट्रांसफ़र कर दिया है और उनतीस दिसंबर तक का पेंशन पेंशन धारकों के खाते में पहुंच चुका है। और जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जानकारी मिल रही है कि 10 जनवरी 2023 से पेंशन ट्रांसफ़र की जा सकती है या उससे पहले भी पेंशन को ट्रांसफ़र किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश के पेंशन लाभार्थी अक्टूबर से दिसंबर तक की पेंशन का इंतजार कर रहे हैं। उन्हें अक्टूबर से पैसे पहले पेंशन दिया गया था और कितने ही ऐसे हैं जिनका अक्टूबर से पहले भी पेंशन रुका हुआ है, तो अब उनका इंतज़ार समाप्त होने वाला है। देखिए, जो उत्तर प्रदेश के पेंशन लाभार्थी हैं उन्हें अक्टूबर से पहले पेंशन दिया गया था, जिसमें छः हज़ार रुपये दिया गया था, नौ हज़ार रुपये दिया गया था, जिसका जितना रुका हुआ था। लेकिन कुछ पेंशन लाभार्थी ऐसे हैं जिन्हें अक्टूबर से पहले भी पेंशन नहीं मिला था और उनका अक्टूबर से पहले का भी पेंशन रुका हुआ है, तो अब उनका इंतज़ार समाप्त होने वाला है और पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ यह पेंशन सीधा उनके खाते में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। लेकिन सरकार पेंशन उन्हीं को देगी जिन लोगों ने अपना आधार प्रमाणीकरण करा लिया है और पेंशन के नियमों का पालन कर रहे हैं। दोस्तों, सरकार जो पेंशन देगी वह केवल उन्हीं को देगी जिन्होंने अपना आधार प्रमाणीकरण कराया हुआ है और जो सही से नियमों का पालन कर रहे हैं। तो दोस्तों, पेंशन धारकों के लिए यह बड़ी खबर है कि अब उनका पेंशन जनवरी के सप्ताह में या 10 जनवरी को या 10 जनवरी के बाद या 10 जनवरी से पहले पेंशन को ट्रांसफ़र किया जा सकता है। जैसा कि पिछली बार 2022 में पेंशन को बढ़ाया गया था पाँच सौ रुपये, तो इस बार भी पूरी उम्मीद लगाई जा रही है कि पाँच सौ रुपये इस पेंशन को बढ़ाया जा सकता है। तो अगर आप अपनी पेंशन के आने का इंतज़ार कर रहे हैं तो अब आपका इंतज़ार समाप्त होने वाला है। जल्द ही आपको पेंशन पेंशन बढ़ोतरी के साथ मिलने वाली है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।